जैसे महीना डेढ़ महीना ब्रह्मचर्य रहते हैं, चलते हैं, तो एक स्टार्टिंग में भजन में रस मिलता है, जो आप कहते हैं कि भगवान अपनी तरफ से कृपा, गुरुदेव कृपा करके प्रदान करते हैं। और एक डेढ़ महीने बाद एक ऐसी स्थिति आती है जिसमें मतलब एक शुष्कता हृदय में आ जाती है और उस टाइम पे महाराज जी संभलना बहुत मुश्किल होता है।
क्या होता है कि जब कोई भी सीढ़ी ऊपर चढ़ाई जाती है तो पूरा आपको चढ़ने के लिए छूट दी जाती है, उसी समय आपको सावधान होना है। जब आपको पता है कि तीस दिन बाद हमारी प्रोग्रेस होने की बात आती है, तो उसी समय आपको बिल्कुल अलर्ट हो जाना, सावधान हो जाना। अगर आपको लगता है कि उस समय प्रमाद आ जाता है तो भोजन छोड़ देना एक दिन। आज मान लो तैंतीसवां दिन है, मुझे पता है कि तीस और पैंतीस के अंतर में होता है, हम पाँच दिन बिल्कुल अलर्ट रहेंगे, भोजन बिल्कुल ठीक, सावधान, भजन सावधान, क्रॉस कर गए। वो एक बार क्रॉस करो, दूसरी बार हिम्मत आ जाएगी और कुछ काल तक आप किसी भी तरह की कोई भी चेष्टा मत करो, आगे निकल जाओगे। पहले स्वप्न दोष होता रहेगा, पहले अपने आप होता रहेगा, आपको चेष्टा नहीं करनी, फिर वो अपने आप बंद हो जाएगा, आप आगे बढ़ो उसमें। अगर चेष्टा करोगे तो फिर फेल होते चले जाओगे, फिर नहीं बात बनेगी।
महाराज जी वो मनमत, बहुत ज़्यादा मनमत होता है उस टाइम।
तो यही इसी को सह जाए सो महात्मा है। यम ही न व्यथ्यन्ते ते, इतना बड़ा नहीं कि सह न पाओ, पर हम सहने की ठानते ही नहीं है, हम सहने की नहीं ठानते हैं। सहने की ठान जाओ तो सब सह जाओगे। हाथ पैर टूट जाते हैं, आदमी ऑपरेशन करवाता है, उसमें जीवित रहता है, सहता है, सब कुछ सहना हो, सब कुछ सह सकते हैं, सब कुछ सह सकते हैं। किडनी फेल है, डायलिसिस हो रहा है, जुकाम है, ये दर्द वो दर्द, चक्कर आ रहा है, परेशानी, सारी दिनचर्या चल रही है ना, सब सह रहे हैं। ठान लिया है ना कि अब सब कुछ सहना है। हर गम तुम्हारा सहेंगे खुशी से, कभी भी न सिकवा करेंगे। प्यार का लक्षण है सहना, शांत। अब पीड़ा हो रही, दर्द हो रही, किसे कहें शांत। तो कहें क्यों? हमारे कर्मों का फल हमें भुगताया जा रहा है। राधा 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 हो गए। जब ये सह सकते तो काम क्यों नहीं सह सकते? काम तो तत्कालिक वेदना है, स्थायी थोड़ी है। आगमा पाइनो अनित्यास्तास्तिक्षस्व भारत, आने जाने वाली तो अभी चली जाए। ये जब तक शरीर रहेगा तब तक भोगना है और बढ़ के भोगना है, क्योंकि डाउन होता चला जाएगा सिस्टम, भोगना है तो तैयार है। हम राजी हैं उसी में जिसमें तेरी रजा है, फिर हमें कोई परेशानी नहीं। सहना सीखो, सहा सो साधु, टूटा सो फिर असाधु, फिर निकल गया संसार मार्ग में।